हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास है Micromax IN Note 1 जो कि ब्लू कलर में है मेरे पास और काफ़ी ज़्यादा सुंदर डिवाइस है। माइक्रोमैक्स ने इस फोन में स्टॉक एंड्रॉइड दिया है लेकिन थोड़ा बहुत कस्टमाइज किया है जिसकी वजह से काफ़ी अमेजिंग फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं। और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा 40 ऐसे खास फीचर्स जिनको यूज करके आप इस फोन को बड़े ही अमेजिंग तरीके से यूज कर पाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कौन सा फीचर सबसे अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहले फीचर की बात करूं तो इस फोन में आपको नेटिव वीडियो कॉलिंग और वाईफाई कॉलिंग जैसे फीचर्स दिए गए हैं। अगर आप कोई वोल्टी एनेबल्ड सिम यूज करते हैं तो डायरेक्टली यहां पर डायलर में कोई भी नंबर डायल करके आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, या फिर वाईफाई कॉलिंग अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आपको सेटिंग्स में नेटवर्क एंड इंटरनेट में मोबाइल नेटवर्क को सेलेक्ट करना है। यहां पर एडवांस्ड के अंदर वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इस फोन में फ्लिप टू म्यूट या फिर फ्लिप टू साइलेंट का ऑप्शन भी मिलता है। डायलर के अंदर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके अगर आप सेटिंग्स में एडवांस्ड के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर फ्लिप टू साइलेंस का फीचर है। मतलब कि अगर आपके फोन पर कोई कॉल आ रही है आप जस्ट अपने फोन को फ्लिप करके रख सकते हैं और फोन ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगा। इस फोन में आपको कॉल रिकॉर्डिंग का कोई फीचर नहीं दिया गया है। इस फोन में आपको डायरेक्ट वाईफाई हॉटस्पॉट का फीचर भी दिया गया है या फिर डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग भी आप उसे बोल सकते हैं। मतलब कि वाईफाई जब आपका एनेबल है तो आप हॉटस्पॉट को एनेबल करके अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। इसको काफी सारे लोग वाईफाई हॉटस्पॉट के नाम से भी जानते हैं। होम स्क्रीन से अगर आप राइट साइड स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर आपको गूगल डिस्कवर भी दिया गया है। इसको आप डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं अच्छा लगता तो आपको होम स्क्रीन पर लॉन्ग टैप करके होम सेटिंग्स में जाना है और यहां पर शो गूगल ऐप को डिसेबल कर देना है। यहाँ पर एक और बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन आपको आइकन शेप का दिया गया है। दोस्तों अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो आपको सर्कुलर आइकन्स दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप आइकन शेप के अंदर से स्क्वायर या टीयर ड्रॉप अगर मैं सेलेक्ट करता हूं तो इस तरीके के शेप्स जो हैं वो आपके आइकन्स की बन जाएंगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। और आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं जो कि आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन में आपको स्वाइप डाउन फॉर नोटिफिकेशंस का ऑप्शन भी मिलता है, मतलब कि नोटिफिकेशंस और कंट्रोल पैनल दोनों को आप इस तरीके से स्वाइप डाउन और स्वाइप अप की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। हालांकि इस फीचर को आप डिसेबल नहीं कर सकते हैं, बाय डिफॉल्ट एनेबल्ड है और इसका कंट्रोल आपको कहीं भी नहीं दिया गया। इस फोन में आपको डार्क मोड का सपोर्ट भी मिलता है। दोस्तों अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो कंट्रोल सेंटर में वो नहीं दिखेगा। आपको यहाँ पर पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ पर डार्क थीम आपको मिलेगा, इसको स्क्रॉल करके आपको ऊपर रख देना है। उसके बाद अगर आप दोबारा कंट्रोल सेंटर में जाएंगे तो यहाँ पर डार्क थीम के ऊपर क्लिक करके आप इस तरीके से डार्क मोड को एनेबल कर सकते हैं। काफी अच्छे से काम करता है, सिस्टम वाइड डार्क मोड है, जो भी एप्लीकेशन सपोर्ट करती हैं ऑटोमेटिकली उनके लिए एनेबल हो जाता है। कंट्रोल सेंटर में अगर आप देखेंगे आपको एक बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन सुपर स्क्रीनशॉट का भी मिलता है, जिसकी मदद से आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट्स या फिर फन स्क्रीनशॉट्स कैप्चर कर सकते हैं। लॉन्ग स्क्रीनशॉट बेसिकली अगर आप किसी लंबी स्क्रीन का इस तरीके से पूरा एक ही स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आपको जस्ट लॉन्ग के ऊपर क्लिक करना है।
नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज जितना भी आप स्क्रॉल करना चाहें कर सकते हैं। उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका एक स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाएगा जो कि पूरी स्क्रीन को कैप्चर कर देगा। ऐसे ही आपके पास यहाँ पर फनी का एक ऑप्शन है। बेसिकली यहाँ पर कुछ और तरीके के स्क्रीनशॉट्स आप कैप्चर कर सकते हैं। सिलेक्टिव स्क्रीनशॉट्स अगर आप लेना चाहते हैं, जैसे कि लासो टूल को यूज करके आप कुछ एरिया को कैप्चर कर सकते हैं। कंट्रोल सेंटर के अंदर ही आपको स्क्रीन रिकॉर्डर भी दिया गया है। हालांकि अगेन इसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, इसकी सेटिंग्स वगैरह नहीं है कहीं भी, लेकिन इंटरनली आपको ये स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाता है। अगर आप फोन की स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, माइक्रोफोन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसी के साथ टैप्स अगर आपको शो करने हैं या नहीं करने, उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगेन इसकी क्वालिटी को आप कहीं से भी चेंज नहीं कर सकते हैं। फोन की सेटिंग्स के अंदर अगर आप चले जाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली टर्न ऑन वाईफाई का ऑप्शन भी मिलता है। आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर वाईफाई के अंदर जाना है और यहाँ पर वाईफाई प्रेफरेंसेस के अंदर टर्न ऑन वाईफाई ऑटोमेटिकली का ऑप्शन मिलेगा। बेसिकली लोकेशन के हिसाब से अगर आप चाहते हैं जैसे ही आप अपने ऑफिस में जाएं वाईफाई एनेबल हो जाए, या फिर किसी भी ऐसी जगह पर जहां पर आपका वाईफाई काम करता है उस टाइम आपका वाईफाई ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। उसके बाद अगर आप घर पर जाएंगे वहां पर वाईफाई नहीं है तो वहां पर वाईफाई ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाएगा। तो वो चीज़ आप इस ऑप्शन की मदद से कर सकते हैं। अपने फोन की स्क्रीन को कास्ट करना चाहते हैं या फिर क्रोम कास्ट यूज करना चाहते हैं, उसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर कनेक्शन प्रेफरेंसेस के अंदर आना है। यहाँ पर आपको कास्ट और क्रोम कास्ट जैसे दोनों ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिसकी मदद से आप वायरलेस डिस्प्ले जैसा फीचर यूज कर पाएंगे। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर आपको नियर बाय शेयर का फीचर भी दिया गया है, जो कि एंड्रॉइड का फीचर है। बेसिकली अगर आप अपने फ़ोन से किसी दूसरे एंड्रॉइड फ़ोन में डाटा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आप नियर बाय शेयर के इस फीचर की मदद से कर सकते हैं। इस फोन में आप स्टेटस बार में बैटरी परसेंटेज भी देख सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप बैटरी के अंदर आते हैं तो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को एनेबल या डिसेबल करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप डिस्प्ले के अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको नाइट लाइट का एक फीचर भी दिया गया है। बेसिकली रीडिंग मोड का काम भी ये कर सकता है। अगर आप अपने फोन पर रीडिंग करते हैं या फिर रात के टाइम फोन को ज्यादा यूज करते हैं तो आप इसको टर्न ऑन कर सकते हैं। आपके फोन में काफी ज्यादा येलोइश टिंट आ जाएगा और बेसिकली ब्लू लाइट जो कि आपकी आंखों पर ज्यादा असर डालती है वो यहाँ पर फोन जो है वो काफी कम कर देगा। इस फोन में जेस्चर नेविगेशन ऑटोमेटिकली एनेबल करके आपको दिया गया है। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली जेस्चर नेविगेशन में यूज कर रहा हूं, लेकिन डिस्प्ले के अंदर आपको नेविगेशन बार का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप वर्चुअल कीज यूज करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कीज यूज कर सकते हैं, कीज का बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप जेस्चर नेविगेशन यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर आपको फोन्ट साइज और डिस्प्ले साइज जैसे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। बेसिकली अगर आप फोन्ट के साइज को बड़ा या छोटा करना चाहते हैं या फिर डिस्प्ले साइज में फोन्ट भी आ जाता है और डिस्प्ले पर जो भी आपको दिखता है वो सारी चीजें अगर आप छोटी या बड़ी करना चाहते हैं वो सब चीजें आप साइज को चेंज करके कर सकते हैं। यहाँ पर एक और amazing option screen colour mode का भी है। बेसिकली अगर आप अपने स्क्रीन के कलर्स को अपने हिसाब से कस्टमाइज करना चाहते हैं, आपको विविड कलर्स ज्यादा अच्छे लगते हैं या फिर कूल कलर्स, या फिर कस्टमाइज कर सकते हैं अपनी मर्जी से, ये सब चीजें आप अपने डिस्प्ले के लिए कर सकते हैं। डिस्प्ले के अंदर एक और बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन आपको एम्बिएंट डिस्प्ले का भी दिया गया है दोस्तों।
एम्बियंट डिस्प्ले का मतलब है जैसे ही आपके फ़ोन पर कोई नोटिफिकेशन आती है आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली वेकअप हो जाएगा और आप उस नोटिफिकेशन को बिना फ़ोन को टच किए देख पाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन है न्यू नोटिफिकेशन का, इसको आपको एनेबल करना है अगर आप इस फीचर को यूज करना चाहते हैं। सेटिंग्स के अंदर साउंड के अंदर अगर आप आते हैं तो यहाँ पर एडवांस्ड के अंदर आपको हैप्टिक फीडबैक को एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि यहाँ पर टच वाइब्रेशन के नाम से दिया गया है। हालांकि एक चीज बोलना चाहूंगा कि हैप्टिक फीडबैक का जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग नहीं है, मतलब बिल्कुल बेसिक वाला हैप्टिक फीडबैक आपको यहाँ पर दिया गया है। सेटिंग्स के अंदर बहुत ही अमेजिंग फीचर्स आपको इंटेलिजेंट असिस्टेंस के अंदर भी देखने के लिए मिलते हैं। अगर आप फिंगरप्रिंट फंक्शन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से आप काफी सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हैं तो या तो आप होम में जा सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट कैप्चर करना काफी ज्यादा हेल्पफुल है। आपको जस्ट फिंगरप्रिंट सेंसर के ऊपर लॉन्ग टैप करना है और स्क्रीनशॉट आपका कैप्चर हो गया है। ऐसे ही अगर आप कैमरा ऐप के अंदर हैं तो आप फिंगरप्रिंट सेंसर को फोटोज या वीडियोस को शूट करने के लिए यूज कर सकते हैं, या फिर आप सिंगल टैप को बैक बटन के लिए भी यूज कर सकते हैं। ऐसे ही इंटेलिजेंट असिस्टेंस के अंदर और भी काफी ज्यादा मोशन जेस्टर्स का सपोर्ट आपको मिल जाता है, जैसे कि स्मार्ट आंसर, अगर आप फोन को कान के पास लेके जाएंगे ऑटोमेटिकली कॉल जो है वो आंसर हो जाएगी, या फिर थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट आप यूज करना चाहते हैं, थ्री फिंगर्स को ऊपर की तरफ साइड करके अगर आप स्प्लिट स्क्रीन यूज करना चाहते हैं, लिफ्ट टू वेक अगर आप यूज करना चाहते हैं, गूगल असिस्टेंट के बटन को ऑन या ऑफ करना है, या फिर फ्लैश को अगर आपको यूज करना है इनकमिंग कॉल के टाइम, वो सब चीजें आप इंटेलिजेंट असिस्टेंस में से कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप सिक्योरिटी के अंदर जाते हैं तो इस फोन में आपको ऐप लॉक भी इंटरनली दिया गया है, जो कि काफी अमेजिंग तरीके से काम करता है। आपको जस्ट एप्लीकेशंस को ऑन करना है जिसके लिए भी आपको ऐप लॉक को यूज करना है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर सेट दी ऐप लॉक में जाएंगे, यहाँ पर आप अपना पासवर्ड सेट कर पाएंगे। अगर आपको डिजिटल पासवर्ड सेट करना है या फिर पैटर्न या फिर कॉम्प्लेक्स, ये सारी चीजें आप कर सकते हैं। और फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से भी आप ऐप लॉक को कंट्रोल कर सकते हैं। हालांकि फेस अनलॉक की मदद से आप ऐप लॉक को कंट्रोल नहीं कर सकते, फेस अनलॉक इस फोन में आपको दिया गया है। सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी के अंदर अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपको वाइब्रेशन एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ का भी एक ऑप्शन दिया गया है, जिसकी मदद से आप नोटिफिकेशन की वाइब्रेशन को भी ऑफ कर सकते हैं। उसी के साथ टच फीडबैक का ऑप्शन है, जिसकी वाइब्रेशन को आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर एक और बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन आपको ड्यूरा स्पीड का दिया गया है। अगर आप इसको ऑफ करेंगे तब आप जान पाएंगे कि ये कैसे काम करता है। तो बेसिकली जो भी एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं ये उसकी परफॉर्मेंस को बेहतर करने में हेल्प करता है, और बैकग्राउंड की जो एप्लीकेशंस हैं अगर आप उसको यूज नहीं कर रहे तो उसको कभी-कभी क्लोज कर देता है, ताकि फोन को यूज करने का आपका एक्सपीरियंस जो है वो बेहतर हो पाए। सेटिंग्स के अंदर सिस्टम के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको मल्टीपल यूजर्स का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि हमेशा से आपको एंड्रॉइड में मिलता है। बेसिकली आप डिफरेंट यूजर्स क्रिएट कर सकते हैं, उन यूजर्स के लिए आपका एप्लीकेशन डिफरेंट रहेंगी।
डाटा डिफरेंट रहेगा और बेसिकली सेकंड स्पेस की तरह आप फोन को यूज कर पाएंगे। दोस्तों डेवलपर ऑप्शंस अगर आप एनेबल करेंगे उसके बाद दो और अमेजिंग फीचर्स आपको मिल जाएंगे। डेवलपर ऑप्शंस को एनेबल करने के लिए अबाउट फोन में आपको बिल्ड नंबर के ऊपर लगातार टैप करना है। उसके बाद अगर आप पासवर्ड अपना एंटर करेंगे तो यहाँ पर सिस्टम के अंदर आपको डेवलपर ऑप्शंस मिल जाएंगी। इसमें अगर आप बिल्कुल नीचे स्क्रॉल करेंगे तो पहला फीचर यहाँ पर आपको एक्सेंट कलर का मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो आप देख रहे हैं आपको ग्रीन कलर मिल रहा है, इसको आप चेंज करके किसी भी दूसरे कलर में सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर आपको हेडलाइन और बॉडी फॉन्ट को चेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है। अभी अगर आप देखेंगे फॉन्ट कुछ इस तरीके का है, अगर मैं इसको सेलेक्ट कर देता हूं तो पूरा जो फॉन्ट है वो चेंज हो जाएगा और बेसिकली एक दूसरा फॉन्ट आपको फोन के अंदर दिया गया है जो कि आप यहाँ से यूज कर पाएंगे। हालांकि और कोई भी ऑप्शन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ से चेंज मत कीजिएगा। चलिए दोस्तों कैमरा ऐप के कुछ अमेजिंग फीचर्स के बारे में आपको बताता हूँ। कैमरा ऐप को भी माइक्रोमैक्स ने कस्टमाइज करके दिया है ताकि ज्यादा फीचर्स आपको दे सके। सबसे पहली चीज, अगर आपको रियर कैमरा से पोर्ट्रेट फोटोज को शूट करना है तो यहाँ पर आपको वाइड अपर्चर मोड एक दिया गया है। बेसिकली आप अपर्चर को खुद से सेट कर सकते हैं और ब्लर लेवल जितना भी आपको रखना है उसको भी मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं। इस फोन में क्योंकि क्वाड कैमरास हैं तो वाइड एंगल और मैक्रो मोड भी आपको दिए गए हैं। फोटोज में यहाँ पर ये जो आइकन है इसकी मदद से आप वाइड एंगल शूट्स ले सकते हैं। मैक्रो शूट करने के लिए आपको मोर में जाना है और यहाँ पर मैक्रो का ऑप्शन दिया गया है। इस फोन में Primary Camera 48 मेगापिक्सल का है। 48 मेगापिक्सल की फोटो अगर आप शूट करना चाहते हैं तो फोटोज के अंदर आपको सेटिंग्स के बटन पर क्लिक करना है, पिक्चर साइज में जाना है और यहाँ पर four is to three forty eight megapixel को सिलेक्ट कर देना है। हालांकि अगर आप हर बार 48 मेगापिक्सल शूट नहीं करना चाहते तो आप 12 या 29 या कुछ इस साइजेस में से भी चूज कर सकते हैं। फोटो की सेटिंग्स में आपको यहाँ पर ब्रांड वाटरमार्क को एनेबल या डिसेबल करने का भी ऑप्शन मिलता है। ब्रांड वाटरमार्क बेसिकली यहाँ पर काफी सुंदर सा है, अगर आप देखेंगे शॉट ऑन नोट 1 और इनका यहाँ पर आइकन आपको मिलता है। मुझे तो ये अच्छा लगा, लेकिन अगर आप इसको डिसेबल करना चाहें तो यहाँ से आप इसको कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर ही यहाँ पर एक और अमेजिंग ऑप्शन आपको वॉल्यूम की फीचर का मिलता है। बेसिकली वॉल्यूम बटन से अगर आप वॉल्यूम को ही कंट्रोल करना चाहते हैं तो ये सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप शटर मतलब कि फोटोज क्लिक करना चाहते हैं तो आप इसको क्लिक कर सकते हैं, या फिर वॉल्यूम बटन से अगर आप चाहें तो आप जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं। एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको एंटी फ्लिकर का दिया गया है। ये ज्यादा यूजफुल है अगर आप वीडियोस शूट करते हैं और कभी-कभी अगर आप फ्लिकरिंग नोटिस करते हैं तो उसको ऑफ करने के लिए यहाँ पर आपको एंटी फ्लिकर मोड दिया गया है। बेसिकली 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज अगर आप खुद से सेलेक्ट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली भी फोन फ्लिकरिंग को खत्म कर देगा। दोस्तों वीडियोस में एक और अमेजिंग फीचर जो आपको दिया गया है, अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको माइक्रोफोन का कंट्रोल दिया गया है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो में साउंड नहीं आए, माइक्रोफोन को बंद करना चाहते हैं तो वो चीज आप यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। उसी के साथ इस फोन में आपको एच और नाइट मोड जैसे फीचर्स भी दिए गए हैं। एचडीआर मोड बेसिकली एक अलग से मोड आपको दिया गया है और नाइट मोड आप रात में यूज कर सकते हैं, लेकिन फ्रंट कैमरा के लिए आप इन दोनों मोड्स को यूज नहीं कर पाएंगे। इस फोन में आपको प्रो मोड भी दिया गया है। प्रो मोड अगेन आप फ्रंट कैमरा के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, लेकिन रियर कैमरा के लिए अगर आप इसको यूज करते हैं तो काफी अच्छे कंट्रोल्स हैं। वाइट बैलेंस, आईएसओ या फिर एक्सपोजर अगर आप मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं, मैनुअल फोकस करना चाहते हैं, ये सारी चीजें आप यहां से कंट्रोल कर सकते हैं। मोर में अगर आप जाते हैं तो एक और अमेजिंग ऑप्शन आपको जीआईएफ का भी देखने के लिए मिलता है। बेसिकली आपको वीडियो ही एक शूट करना है जीआईएफ मोड के अंदर और फोन ऑटोमेटिकली उसको जीआईएफ में कन्वर्ट कर देता है। मोर के अंदर आपको स्लो मोशन और टाइम लैप्स जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। अगेन मैं बता दूं कि स्लो मोशन और टाइम लैप्स जो है वो आप फ्रंट कैमरा से शूट नहीं कर सकते हैं, लेकिन स्लो मोशन आप रियर कैमरा से शूट कर सकते हैं। कैमरा का एक और अमेजिंग ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर मोर के अंदर आपको इंटेलिजेंट स्कैनिंग भी दिया गया है। बेसिकली अगर आप कोई क्यूआर कोड को स्कैन करना चाहते हैं जो कि नॉर्मली आपको कैमरास के अंदर नहीं दिया जाता, वो वाला फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएगा और क्यूआर कोड को स्कैन करने के लिए आपको कोई भी डिफरेंट एप्लीकेशन को यूज नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों इस फोन में जो गैलरी ऐप है, हालांकि वो थोड़ा पुराना ऐप है, लेकिन अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज करते हैं तो इसमें एक बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके स्लाइड शो का मिलता है। अगर आप अपनी सारी गैलरी की फोटोज का एक स्लाइड शो देखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। और लास्ट चीज मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस फोन में आपको एफएम रेडियो का सपोर्ट भी दिया गया है। हालांकि इसको यूज करने के लिए आपको एक ईयरफोन्स को यूज करना होगा। अगर आप ईयरफोन यूज नहीं करेंगे तो आपका ये एफएम रेडियो काम नहीं करेगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में यही था दोस्तों। I hope कि ये फीचर्स आपको काफी ज्यादा अमेजिंग लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और नीचे कमेंट्स में बताइएगा अगर कोई भी सवाल और सुझाव है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि ऐसी अमेजिंग वीडियोस मैं हर स्मार्टफोन पर आपके लिए बनाता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।